So hi what's up guys, कैसे हो आप सब। I hope आप सब अच्छे होंगे। तो यार आज बात करेंगे Haryana board class 10th result के ऊपर। गाइज एक और अपडेट आ गई है, बहुत बड़ी खुशखबरी आ गई है। आपकी यहाँ पर जो रिजल्ट की फाइनल डेट है वो बिल्कुल यहाँ पर कंफर्म हो चुकी है। 10th result है वो किस बेसिस पर बनेगा और कैसा रिजल्ट आएगा, इन सब बातों पर हम आज बात करने वाले हैं। तो चलिए गाइज वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सो दोस्तों यहाँ पर देखिए ऑफिशियल अपडेट, हरियाणा शिक्षा बोर्ड का दसवीं का रिजल्ट पंद्रह तक होगा घोषित। बिल्कुल गाइज पंद्रह जून तक हरियाणा बोर्ड का क्लास टेंथ का रिजल्ट घोषित हो जाएगा। ये बिल्कुल ऑफिशियल अपडेट है। चलिए गाइज पूरी न्यूज़ पढ़ते हैं। हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड विद्यार्थियों को सीबीएसई बोर्ड की तरह दसवीं और बारहवीं के बच्चों को पास करेगा। दसवीं कक्षा का परिणाम पंद्रह जून तक घोषित किया जाएगा। डॉक्टर जगबीर सिंह चेयरमैन हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड ने बताया कि दसवीं कक्षा का परिणाम पंद्रह जून तक घोषित कर दिया जाएगा। यानी कि ये बात भाई खुद हरियाणा बोर्ड के आदरणीय चेयरमैन साहब ने ये बात कही है, तो आप मान सकते हैं कि भाई बिल्कुल यहाँ पर कंफर्म अपडेट है, पंद्रह जून तक आपका रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा। एक जून से आपको पता है भाई यहाँ पर टीचर्स के लिए स्कूल खुल गए हैं, तो आपका यहाँ पर रिजल्ट की जो प्रोसेस है वो स्टार्ट हो चुकी है। वो प्रोसेस कैसी है और उसमें कैसे आपका रिजल्ट बन रहा है वो भी मैं आपको बताऊंगा। उसके पहले यहाँ पर आगे देखिए गाइज, दूसरी तरफ हरियाणा बोर्ड की बारहवीं की परीक्षाएँ भी रद्द कर दी गई हैं। विद्यार्थियों के परीक्षा परिणाम तैयार करने के लिए सीबीएसई के द्वारा जो भी मापदंड तय किए जाएंगे बारहवीं कक्षा का परिणाम घोषित कर दिया जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर टेंथ के रिजल्ट की डेट बताई गई है और ट्वेल्थ का रिजल्ट के बारे में बताया गया है। अब हम बात करते हैं टेंथ के रिजल्ट की, एक यहाँ पर लेटेस्ट अपडेट आई है उसके ऊपर कि भाई रिजल्ट कैसे बनेगा, जो प्रोसेस है वो भी यहाँ पर कंफर्म हो चुकी है। गाइस देखिए यहाँ पर इंटरनल असेसमेंट के आधार पर पंद्रह जून तक हरियाणा बोर्ड घोषित करेगा दसवीं का रिजल्ट, इसके बाद बारहवीं का। तो यार यहाँ पर आप हेडिंग में ही देख सकते हो इंटरनल असेसमेंट। अब गाइज यहाँ पर एक बहुत बड़ा कन्फ्यूज़न क्रिएट हो चुका था कि भाई ये इंटरनल असेसमेंट क्या होता है। मैंने अपनी पहली वीडियो में भी समझाया था आपको, लेकिन गाइज यहाँ पर अब मैं दोबारा जब वीडियो बना रहा हूँ तो यार मैंने यहाँ पर अच्छे से स्टडी किया कि भाई होगा क्या रियलिटी में। ठीक है, यानी कि देखो यार सिर्फ इंटरनल असेसमेंट है उसको आप मान के चलोगे तो उसमें तो सिर्फ बीस नंबर होते हैं, लेकिन यहाँ पर जब मैंने पता किया कि भाई सीबीएसई के बेसिस पर ही रिजल्ट बनाया जाएगा। देखिए सबसे बड़ी बात यहाँ पर सबसे स्टार्टिंग में ही बोल दी गई थी कि भाई टेंथ का रिजल्ट भी और ट्वेल्थ का रिजल्ट भी दोनों सीबीएसई की तर्ज पर बनेंगे। तो मैंने सीबीएसई के बारे में पढ़ा कि भाई टेंथ क्लास का रिजल्ट वो कैसे बना रही है। ठीक है, यानी कि मेथड है उसमें थोड़ा बहुत चेंज करेगा लेकिन प्रोसेस वही रहेगी। आपको पता है सीबीएसई की तर्ज पे ही रहेगा हरियाणा बोर्ड का रिजल्ट।
तो वो मेथड ये है कि भाई इंटरनल असेसमेंट है, उसके हिसाब से आपका रिजल्ट बनेगा, लेकिन उसके अंदर आपकी सभी चीज़ें इंक्लूड होंगी। सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा कि ये इंटरनल असेसमेंट होता क्या है। अब आप लोगों ने समझ रखा होगा कि भाई जो 20 नंबर होते हैं वो है इंटरनल असेसमेंट। आप बिल्कुल सही हो अपनी जगह, लेकिन यहाँ पर जो रिजल्ट बनेगा वो ऑल ओवर यहाँ पर आपकी जो परफॉर्मेंस होगी उसके बेसिस पर, इंटरनल असेसमेंट के बेसिस पर आपका रिजल्ट बनेगा। अगर समझ में नहीं आया, मुझे पता है नहीं आया, मेरे भी नहीं आया था, लेकिन फिर मैंने इसको अच्छे से समझा। यहाँ पर देखिए बहुत बढ़िया इन्फॉर्मेशन लेके आया हूँ तुम्हारे लिए। इंटरनल असेसमेंट का असली मतलब क्या होता है वो देखो, इंग्लिश में है ऊपर, नीचे हिंदी में है, तो जिसको जो अच्छा लगता है वो पढ़ सकता है, मैं तो दोनों ही पढ़ूंगा। Internal assessment is the process in which the teachers and schools जज the students. समझ रहे हो, यहीं से क्लियर हो गया कि भाई टीचर्स आपको जज करेंगे। अब की बार बोर्ड परीक्षा तो हो नहीं रही, तो उसी को हम लोग क्या बोल रहे हैं, इंटरनल असेसमेंट। और बच्चे क्या सोच रहे हैं, यानी कि आप लोग क्या सोच रहे हो कि सिर्फ वो 20 नंबर होते हैं उनके बेसिस पर ही रिजल्ट बनेगा। तो वो सिर्फ 20 के बेसिस पे नहीं बनेगा, उनका भी कहीं ना कहीं यहाँ पर रोल तो होगा, लेकिन सिर्फ उनका रोल नहीं होगा कि भाई सिर्फ ये कह दिया जाए कि 20 नंबर के बेसिस पे नहीं। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल दे के समझाऊँ, चाय है, चाय टी जो आप लोग पीते हो, मैं भी पीता हूँ, तो उसमें सिर्फ क्या चाय पत्ती डलती है, और भी चीज़ें होती हैं, दूध भी, और यहाँ पर पानी भी होता है, चाय पत्ती भी, अदरक भी, सभी चीज़ें होती हैं, लेकिन बोलते क्या है, चाय, ठीक है। चाय पत्ती भी होती है चाय में, लेकिन और भी चीज़ें होती हैं। इसीलिए गाइस इंटरनल असेसमेंट में वो 20 नंबर भी होंगे।
ले
लेकिन आपने जो यहाँ पर टेंथ क्लास में जो भी छोटी मोटी एक्टिविटीज़ की हैं, जैसे कि टेस्ट हो गए आपके, सेट वगैरह लिए गए थे, छोटे मोटे टेस्ट हो गए, प्री बोर्ड हो गए, उन सभी का थोड़ा थोड़ा जो यहाँ पर रोल है वो रहेगा, आप ये मान के चलिए, ठीक है। तो गाइज आगे देखिए, internal assessment is the process in which the teachers and schools जज the students performance on the basis of his performance. समझ पा रहे हो इस लाइन का मतलब, यानी कि टीचर्स ही आपके नंबर देंगे आपकी परफॉर्मेंस देख के। अब वो परफॉर्मेंस सभी चीज़ों में देखी जाएगी, जैसे कि भाई आपके यहाँ पर क्लास में टेस्ट वगैरह होते थे, ठीक है, जैसे क्लास में टीचर टेस्ट नहीं लेते वो हो गए, साथ ही साथ हरियाणा में यहाँ पर सेट वगैरह एग्ज़ाम भी हुए हैं, साथ ही साथ आपके यहाँ पर छोटी मोटी एक्टिविटीज़ होती हैं और सी सी नंबर होते हैं 20 नंबर, ठीक है।
ठीक है।
यानी कि इन सब को क्या बोला जा रहा है आप वो समझिए, इन सब चीज़ों को मिला के एक वर्ड दे दिया गया इंटरनल असेसमेंट, ठीक है। इसमें ये सारी चीज़ें इंक्लूड हैं। अब आप हिंदी में और देख लीजिए, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। इंटरनल असेसमेंट का मतलब होता है आंतरिक प्रशिक्षण। किसी स्कूल या कॉलेज में जब वो शिक्षक जो उन्हें पढ़ाते हैं बच्चों को, उन्हीं के द्वारा कोई परीक्षा लेकर अगर विद्यार्थी की जांच की जाती है, ठीक है। यानी कि अब आपके जो टीचर्स आपको पढ़ाते हैं वही आपके नंबर देंगे, वही आपकी जांच करेंगे कि भाई ये बच्चा कैसा था, ठीक है। यानी कि आपकी सारी जो परफॉर्मेंस होती हैं, टेस्ट की हो, एक्टिविटीज़ की हो, उन सभी को यहाँ पर टीचर्स अपने माइंड में रख के आपका रिजल्ट तैयार करेगा, ठीक है। और वो बोर्ड के पास भेजेगा, बोर्ड उसको फिर से एनालिसिस करेगा, उसके बाद आपका रिजल्ट फाइनली यहाँ पर 15 जून तक, जैसा कि आपने पीछे अपडेट में देखा, डिक्लेयर कर दिया जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए गाइज, अब 15 जून बोला है तो भाई यहाँ पर 16 भी हो सकता है या फिर फोर्टीन्थ भी हो सकता है, यानी कि एक दो दिन पीछे आगे हो जाए तो वो कोई बात नहीं है, ठीक है। लेकिन आप ये मान के चलिए 15-16 जून तक आपका रिजल्ट आ जाएगा, ये भाई हरियाणा बोर्ड के चेयरमैन सर ने कहा है, ठीक है। और रिजल्ट की प्रोसेस है वो मैंने आपको समझा दी है। एक बार फिर से अगर मैं बहुत छोटे रूप में समझाना चाहूँ तो ये है गाइज, ठीक है। ये वर्ड सुन लेना, ये लाइन जो सेंटेंस बोलूँ ये सुन लेना, इसमें आपका सब कुछ आ जाएगा, ठीक है। इंटरनल असेसमेंट का मतलब है जब से आपने क्लास टेंथ में एडमिशन लिया है उसके बाद आपने यहाँ पर आपकी परफॉर्मेंस कैसी रही, आपके जितने भी टेस्ट हुए उन सभी के यहाँ पर टीचर्स को तो भाई सब कुछ पता है। देखो कितना इजी है आपका रिजल्ट बनाना, टीचर को पता नहीं है कि भाई ये बच्चा कैसा है ये कैसा है। हाँ वो बात अलग है कि अब की बार यहाँ पर स्कूल ज़्यादा नहीं जा पाए तो भाई फिर भी टीचर को पता होता है, और जिनकी यहाँ पर पता नहीं होगा उनका डेटा देख लिया जाएगा, डेटा तो है ही टीचर्स के पास। तो यानी कि बहुत ही अच्छी तरह से रिजल्ट आपका बनेगा, आपको टेंशन नहीं लेनी है। सो गाइज यहाँ पर हमने दो बातें क्लियर कर दी हैं कि भाई फाइनल डेट है वो 15 जून बताई गई है, ठीक है, जैसा कि मैंने थंबनेल में बाहर लिखा था। उसके बाद प्रोसेस बता दी। अब हम बात करते हैं आपके एक नए डाउट के ऊपर कि भाई रिजल्ट है वो कैसा आएगा, यानी कि अच्छा आएगा ख़राब आएगा। तो भाई मैं आपको बता दूं, जब से यहाँ पर क्लास टेंथ को प्रमोट किया है पूरे देश के सभी बोर्ड्स ने, उसके बाद कुछ बोर्ड ऐसे हैं जो अपना रिजल्ट डिक्लेयर कर चुके हैं, उन्होंने भी अपना रिजल्ट है वो इंटरनल असेसमेंट के बेस पे डिक्लेयर किया है, ठीक है। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ और आप देख लेना, छत्तीसगढ़ बोर्ड, ठीक है, उसने यहाँ पर मैं उसके बारे में पढ़ के आया हूँ, ठीक है, क्योंकि मुझे ये वीडियो बनानी थी तो मैंने सोचा यार मतलब ये काम आपके साथ तो अब हो रहा है, ऐसा कौन है जिसके साथ ये काम हो चुका, तो वो है छत्तीसगढ़ बोर्ड के स्टूडेंट्स। तो मैंने उनके बारे में पढ़ा भाई, उनका रिजल्ट कैसा आया, कैसे उनको नंबर मिले। तो गाइज़ आप भी पढ़ सकते हैं जाके, उनका रिजल्ट भाई बहुत अच्छा आया है, इंटरनल असेसमेंट पे ही उनका रिजल्ट बना है, ठीक है, और बहुत ही अच्छा रिजल्ट उनका आया है। मैं आपको यहाँ पर दिखा भी देता हूँ, ये देखिए गाइज, सी जी बी एस सी दसवीं परिणाम 2021, ये यहाँ पर वेबसाइट का नाम है उनका, पर घोषित 95.66% छात्रों ने प्रथम श्रेणी प्राप्त की, यानी कि फर्स्ट डिवीज़न आई है 95% स्टूडेंट्स के। तो देख सकते हो कितना अच्छा रिजल्ट है, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आया है छत्तीसगढ़ बोर्ड का, जिसने रिजल्ट किस बेस पे बनाया था, इंटरनल असेसमेंट के बेस पे, ठीक है। तो यार इंटरनल असेसमेंट के बेस पे बहुत अच्छा रिजल्ट आता है, आप ये मान के चलिए, ठीक है। और आपको कोई टेंशन नहीं लेनी है, जो भी आपका सवाल है वो आप कमेंट कर दीजिए। आपका भी रिजल्ट भाई यहाँ जो दिख रहा है ना आपको छत्तीसगढ़ बोर्ड, ऐसा ही आपका रिजल्ट आएगा, सभी पास होंगे, ठीक है। हाँ भाई, ऐसा कोई स्टूडेंट है जिसने ना कभी स्कूल का मुंह देखा ना कोई टेस्ट दिए, उनको थोड़ी बहुत दिक्कत हो सकती है, लेकिन जहाँ तक अपडेट है रिजल्ट बहुत ही अच्छा आएगा। सो गाइस, जब भी रिजल्ट की यहाँ पर मुझे कोई और इन्फॉर्मेशन मिलती है तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। लेकिन जो भी अपडेट आज तक यहाँ पर आई है वो सारी की सारी मैंने आपको बता दी है। अब आपके कोई डाउट हैं तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो नीचे कमेंट बॉक्स में भी, या फिर इंस्टाग्राम का लिंक दे रहा हूँ, वहाँ पर भी आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। सो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।